Good morning class second. Subject है आपका GK जनरल नॉलेज। तो इसमें आपने जो आपका Syllabus है फाइनल एग्ज़ाम का, आपने प्रिपेयर करना है अपना। इंटरटेनमेंट आपकी जो यूनिट है, ठीक है, इसमें आपका स्पॉट द फ्रेंड है, colour on comics, chicken dance में आपका कुछ नहीं करना है, ये आप नहीं करेंगे चिकन डांस में, ये आपकी फिजिकल एक्टिविटी थी, ठीक है। उसके बाद आपका movies for me and spot and eye life skill and test paper two आपने अच्छे से क्या करना है, आपने प्रिपेयर आप करेंगे। तो लास्ट वीडियो में हम क्या कर रहे थे, जो स्पॉट एंड आई था आपका, जो हमने इंटरटेनमेंट से आपका जो टॉपिक है आपका, तो स्पॉट क्या है, एक डॉग है और आई यानी कि ये बच्चा है अप, अपने बारे में और अपने डॉग के बारे में बात कर रहा है ये, ठीक है। ये छोटी सी स्टोरी है इन दोनों की। तो यहाँ पे हमने ये पढ़ा था कि जो स्पॉट एंड ये जो लड़का है, ये दिन दोनों साथ साथ काम करते हैं, खेलते हैं, ठीक है, खाते हैं, पीते हैं, सोते हैं, तो ये ये एक्टिविटी करते हैं। तो जो ये बच्चा है इसको क्या लगता है, डॉग के साथ अच्छा लगता है, वो इंटरटेन होता है। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं इस स्टोरी से रिलेटेड, वो हम देख लेते हैं। पहला है आपका, what is the name of the dog. तो कुत्ते का नाम क्या है, आपको पता है क्या नाम है इसका, Spot. The name of dog is Spot, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन था आपका है आपका, what does Spot eat. जो स्पॉट है वो क्या खाता है, स्पॉट। स्पॉट देखिए यहाँ पे क्या खा रहा है, यहाँ पे देखिए बोन, क्या खाता है ये, बोन खा रहा है, ठीक है। थर्ड है आपका, what is Spot's work. अब जो कुत्ते होते हैं आपको पता है कि जो आपके आप एनिमल रखते हैं, जो आपका स्पेशली डॉग होता है आप रखते हैं कि ताकि आपके घर वाले घर की क्या करे, देखभाल करे, रखवाली करे, तो ये भी यही करता है। जो भी अनजान यहाँ पे देखिए, जैसे यहाँ पे ये जो लड़का है ये अपनी पढ़ाई कर रहा है, अपना होमवर्क कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे ये जो भी स्ट्रेंजर है, जो अजनबी है, लोग अंदर आ जाते हैं, उनको क्या कर रहा है यहाँ पे, इसके ऊपर बार कर रहा है, भौंक रहा है, इसको यहाँ से क्या कर रहा है, भगा रहा है। तो ये इसका क्या है, डॉग का क्या है, ये काम है रखवाली करने का। फोर्थ है आपका, what does Spot drink. जो स्पॉट है वो उसने क्या पिया, क्या पीता है, वो भी क्या पी रहा है, दोनों ही क्या पी रहे हैं ये, मिल्क, ठीक है, दूध। तो दोनों क्या पी रहे हैं यहाँ पे, मिल्क पी रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, who does Spot play with. जो स्पॉट है, कुत्ता है, किसके साथ खेल रहा है, वो भी अपने फ्रेंड यहाँ पे जो पार्क में गए हैं, ये अपने फ्रेंड के साथ खेल रहा है, एक लड़के के साथ, और ये भी दूसरे डॉग के साथ क्या कर रहा है, स्पॉट खेलता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका six, where does Spot sleep. जो स्पॉट है वो कहाँ पर सोया है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कहाँ पे सोया है वो, ऑन द मैट, यानी कि जो ये छोटी सी चटाई है इसके ऊपर स्पॉट क्या करता है, सोता है। तो आपने अपने आपके ट्वेल्थ से आपके मार्च से ट्वेल्थ मार्च से आपके फाइनल एग्ज़ाम है, तो अच्छे से प्रिपरेशन आप करेंगे, ठीक है। और अपना टेस्ट पेपर टू भी आप अच्छे से इसको देखेंगे, क्या क्या आपको करवाया है, वही आप अच्छे से क्या करेंगे, अपने एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर आप करेंगे। So thank you class.